Welcome student. तो यहाँ पे हमारे पास haloalkane haloarene class 12 के NCERT Exemplar के अंदर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखो, which of the following haloalkane react with aqueous KOH most easily, explain giving reason. तो यहाँ पे देखो haloalkane मतलब अल्किल हैलाइड aqueous KOH के साथ यहाँ पे रिएक्शन करना है। तो यहाँ पे इसका मतलब ये एक पोलार मीडियम है, पोलार प्रोटिक मीडियम है। तो इसका मतलब है aqueous KOH मतलब KOH को पानी के अंदर डाला हुआ है। पानी कौन सा सॉल्वेंट है यहाँ पे? पोलार प्रोटिक सॉल्वेंट है। और पोलार प्रोटिक सॉल्वेंट के अंदर हमेशा कौन सी रिएक्शन होती है? एस एन वन मैकेनिज्म होता है। और एस एन वन मैकेनिज्म के अंदर की खास बात है यहाँ पे इंटरमीडिएट क्या बनता है? कार्बोकैटायन इंटरमीडिएट बनता है। जो यहाँ पे रेट होता है वो खाली haloalkane के ऊपर डिपेंड होता है। यहाँ पे जो रिएजेंट होता है उसके ऊपर यहाँ पे उसका रेट यहाँ पे डिपेंड नहीं होता, इसलिए इसका पावर यहाँ पे जीरो लिखेंगे। तो फिलहाल यहाँ पे एस एन वन मतलब यहाँ पे फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है। अभी यहाँ पे हमें समझना क्या है कि यहाँ पे कार्बोकैटायन मतलब कौन सा कार्बोकैटायन ज़्यादा स्टेबल रहेगा। तो यहाँ पे आपका टर्शरी कार्बोकैटायन जो रहेगा वो मोर स्टेबल रहेगा। तो यहाँ पे कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी का ऑर्डर टर्शरी ज़्यादा रहेगी सबसे ज़्यादा, उसके बाद सेकेंडरी, उसके बाद प्राइमरी। तो चलो यहाँ पे हमें समझना पड़ेगा यहाँ पे प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी कौन से। तो देखो यहाँ पे चारों स्ट्रक्चर हमने ड्रॉ करके रखे अभी। इसमें से हमें ये देखना है कि यहाँ पे टर्शरी कार्बोकैटायन कहाँ पे यहाँ पे बनेगा। तो उसके लिए हमें यहाँ पे टर्शरी अल्किल हैलाइड लेना होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं पहला जो स्ट्रक्चर है वो प्राइमरी अल्किल हैलाइड है, दूसरा यहाँ पे देख सकते हैं सेकेंडरी अल्किल हैलाइड है 2-Bromobutane, पहला है 1-Bromobutane, तीसरा यहाँ पे 2-Bromo-2-methylpropane, यहाँ पे देख सकते हैं दिस इज द टर्शरी. यहाँ पे अभी यहाँ पे देख सकते हैं टर्शरी कार्बोकैटायन और यहाँ पे ये मोर स्टेबल कार्बोकैटायन है। क्यों मोर स्टेबल कार्बोकैटायन है? क्योंकि यहाँ पे इस कार्बोकैटायन के एडजेसेंट sp3 यहाँ पे देख सकते हैं, उसको यहाँ पे three plus three plus three nine यहाँ पे सिग्मा हाइड्रोजन है। तो यहाँ पे बात करेंगे 9 सिग्मा हाइड्रोजन, यहाँ पे 9 सिग्मा हाइड्रोजन की जो यहाँ पे हाइपर कंजुगेशन है हाइड्रोजन। और यहाँ पे हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पे कितने हाइपर कंजुगेटिव स्ट्रक्चर बनेंगे, तो यहाँ पे 9 प्लस 1 यहाँ पे is equal to 10 hyper conjugative structure मिलेंगे। और दूसरी बात यहाँ पे इंडक्टिव इफेक्ट भी है। इंडक्टिव इफेक्ट यहाँ पे देख सकते हैं, मिथिल का यहाँ पे इंडक्टिव इफेक्ट है, प्लस इंडक्टिव इफेक्ट है। तो यहाँ पे due to plus inductive effect यहाँ पे ये जो कार्बोकैटायन है वो मोर स्टेबल हो जाएगा। तो this is the tertiary carbocation, यहाँ पे देख सकते हैं टर्शरी कार्बोकैटायन है और ये मोर स्टेबल कार्बोकैटायन है। तो इसकी रिएक्टिविटी KOH के ऊपर सबसे ज्यादा रहेगी। फिलहाल यहाँ पे देखो अभी यहाँ पे और एक स्ट्रक्चर बचा हुआ है, यहाँ पे फोर्थ वाला, यहाँ पे ये भी आपका फोर्थ स्ट्रक्चर यहाँ पे आपका सेकेंडरी है, देख सकते हैं यहाँ पे ये सेकेंडरी है। तो यहाँ पे सबसे ज्यादा रिएक्टिविटी यहाँ पे थर्ड स्ट्रक्चर की रहेगी। देखो थर्ड स्ट्रक्चर की सबसे ज्यादा रिएक्टिविटी रहेगी aqueous KOH के अंदर। तो इसका मेन रीजन है कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी और यहाँ पे एस एन वन मैकेनिज्म को फॉलो करेगा। तो I understand explanation, thank you.